हेलो डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं? आज इस छोटे से वीडियो में हम class 12th की स्टोरी the tiger king का hindi ट्रांसलेशन करेंगे। ये कहानी का Last part है। इसके पहले तीनों पार्ट के वीडियोस अपलोडेड हैं जो आप देख सकते हैं, और इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने पोस्ट कर दिया है। ओके, आइए शुरू करते हैं the tiger king last part. The people will become discontented, लोग निराश हो जाएंगे। Then our state, तब हमारा राज्य, टू भी, will fall a prey to the Indian National Congress, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का शिकार हो जाएगा। इन that case, अगर ऐसा हुआ, you may resign from your post, तुम अपनी नौकरी से इस्तीफा दे देना। सेड the king, राजा ने कहा। The Diwan went home, दीवान घर गया, कन्विंस्ड, इस बात से संतुष्ट हो गया, that if the Maharaja did not find the tiger soon, यदि महाराज को टाइगर जल्दी नहीं मिला, the result, परिणाम, कुड भी हो सकते हैं कैटस्ट्रॉफिक, विनाशकारी। He felt life returning to him, उसकी जान में जान आई, ओनली when, केवल तब, ही सॉ द टाइगर, उसने टाइगर को देखा, which had been brought, जो लाया गया था, from the people's park in Madras, Madras के एक पार्क से, and kept hidden in his house, और उसके घर में छुपा के रखा गया था। एट मिडनाइट, आधी रात में, when the town slept in peace, जब पूरा शहर सो रहा था शांति से, the Diwan and his aged wife, दीवान और उसकी बूढ़ी पत्नी ने ड्रैग्ड द टाइगर, टाइगर को खींचा, टू द कार, कार में, and shoved it into the seat, और उसे सीट पर ढकेल दिया। The Diwan himself drove the car, दीवान कार चला के ले गया खुद, स्ट्रेट टू द फॉरेस्ट, सीधे जंगल में, where the Maharaja was hunting, जहाँ महाराजा शिकार कर रहा था। When they reached the forest, जब वे जंगल में पहुंचे, the tiger launched its satyagraha, tiger ने सत्याग्रह प्रारंभ कर दिया, एंड रिफ्यूज, और मना कर दिया, to get out of the car, car से बाहर निकलने से। कहने का ये अर्थ है कि वो कार से नि-, बाहर निकलने को तैयार नहीं था। The Diwan was thoroughly exhausted, दीवान बहुत ही अधिक थक गया, इन हिज एफर्ट्स, अपने प्रयासों से, to haul the beast out of the car, उस जानवर को बाहर निकालने में, and push it down to the ground, और उसे धरती पर पटक दिया, फेंक गया। ऑन द फॉलोइंग डे, अगले दिन, द सेम ओल्ड टाइगर, वही बेचारा बूढ़ा tiger, wandered into the Maharaja's presence, महाराजा की उपस्थिति में टहलता हुआ पहुंच गया, एंड स्टूड, और खड़ा हो गया, एज, जैसे कि, इफ़ इन हम्बल सप्लीकेशन, कि वो खुद ही बड़े विनीत याचना कर रहा हो। Master, Maharaj, what do you command of me, मेरे लिए क्या आज्ञा है। It was विद बाउंडलेस जॉय, असीम खुशी के साथ, that the Maharaja took careful aim at the beast, महाराजा ने बड़ी आसानी से सावधानी के साथ निशाना लगाया उस पर। The tiger fell in a crumpled heap, और वो टाइगर सिकुड़ कर वहीं गिर गया। I have killed the hundred tiger, मैंने सौवां टाइगर का शिकार कर लिया है। My vow has been fulfilled, और जो मैंने कसम ली थी पूरी हो गई है। The Maharaja was overcome with elation, महाराज खुशी से दीवाना हो गया। Ordering the tiger to be brought to the capital, ये आदेश देते हुए कि इस टाइगर को राजधानी लाया जाए। इन ग्रैंड प्रोकेशन, एक बड़े समारोह के साथ, जुलूस के साथ। The Maharaja hastened away in his car, और महाराजा जल्दी से कार में चला गया। आफ्टर द महाराजा लेफ्ट, महाराजा के जाने के बाद, the hunters went to take a closer look at the tiger, जो बाकी शिकारी थे वो उस टाइगर के पास आए देखने के लिए ध्यान से। The tiger looked back at them, tiger ने वापस उनकी ओर देखा। रोलिंग इट्स आइज, अपनी आंखों को घुमाकर, इन बेफलमेंट, आश्चर्य से। द मैन रियलाइज्ड, लोगों को अंदाज़ा हो गया, that the tiger was not dead, कि टाइगर अभी मरा नहीं है। The bullet had missed it, और गोली बच गई है। It had fainted from the shock of the bullet whizzing past, ऐसा लगा कि गोली जब पास से गुजरी तो उस शॉक से वो फेंटेड माने बेहोश हो गया। The hunters wondered what they should do, शिकारियों को तुरंत लगा कि उन्हें क्या करना चाहिए। दे डिसाइडेड, उन्होंने निश्चय किया, that the Maharaja must not come to know, कि किसी कीमत पर महाराज को पता नहीं चलना चाहिए, that he had missed his target, कि उनका निशाना चूक गया है। इफ़ ही डिड, अगर ऐसा हो गया, they could lose their jobs, उनकी नौकरी चली जाएगी। One of the hunters took aim from a distance of one foot, एक शिकारी ने एक फीट की दूरी से निशाना लगाया, एंड शॉट द टाइगर, और गोली चला दी। This time he killed it without missing the mark, इस बार बिना किसी गलती के, बिना निशाना चूके उन्होंने टाइगर को मार दिया। देन, तब, as commanded by the king, जैसा राजा का आदेश था, the dead tiger was taken in procession, मरा हुआ टाइगर बड़े जुलूस के साथ लाया गया, through the town and buried, शहर में और दफन कर दिया गया। A tomb was erected over it, के ऊपर एक बहुत बड़ा गुंबद बनाया गया। अ फ्यू डेज लेटर, कुछ दिनों के बाद, the Maharaja's son third birthday was celebrated, महाराजा के बेटे का तीसरा जन्मदिन मनाया जा रहा था। अंटिल देन, तब तक, the Maharaja had given his entire mind, महाराज ने अपना पूरा दिमाग लगाया था, over to tiger hunting, tiger के शिकार पर। He had had no time, उसने कभी समय नहीं दिया था, to spare for the crown prince, अपने राजकुमार के लिए। बट नाउ, लेकिन अब, the king turn his attention to the child, उसने अपना ध्यान बच्चे की ओर लगाया। He wish to give him some special gift on his birthday, उसने विश माने इच्छा की उसे देने के लिए कुछ विशेष तोहफा उसके बर्थडे पर। He went to the shopping centre, वो शॉपिंग के लिए गया दुकानों पर।
इन तिरुवनंतपुरम शहर में अपने Thiruvananthapuram, and searched every shop, और हर दुकान पर खोज की, बट कुड नॉट फाइंड, कुछ भी मिला नहीं उसे, एनीथिंग सुटेबल, जो उसके लिए उपयोगी लगे। फाइनली आखिर में ही स्पॉटेड अ वुडन टाइगर, उसे एक लकड़ी का चीता मिला, इन ए टॉय शॉप, एक खिलौने की दुकान पर, एंड डिसाइडेड, उसने निश्चय किया, it was the perfect gift, कि उसके लिए परफेक्ट गिफ्ट होगा। The wooden tiger cost only two annas and a quarter, उस लकड़ी के टाइगर की कीमत सिर्फ सवा दो आना थी। बट द शॉपकीपर न्यू, लेकिन दुकानदार जानता था, that if he quoted such a low price to the Maharaja, अगर उसने महाराज को इतना कम पैसा, सस्ता मूल्य बताया, he would be punished under the rules of the emergency, तो उस इमरजेंसी की वजह से जो सख्त नियम बने थे सरकार के आपातकाल में, उसे दंडित होना पड़ेगा। सो ही सेड, उसने कहा, महाराज, your majesty, this is an extremely rare example of craftsmanship, ये बहुत ही बड़ा एक उदाहरण है, अ, हथकरघा का या कसीदाकारी का। अब a bargain at three hundred rupees, फिर भी मैं आप कहें तो तीन सौ रुपये में इसे दे सकता हूँ। वेरी गुड, बहुत अच्छा। Let this be your offering to the crown prince on his birthday, ठीक है, ये तुम्हारी ओर से एक तोहफा रहा राजकुमार के लिए इसके जन्मदिन पर। सेड द किंग, राजा ने कहा, and took it away with him, और उससे वो ले लिया। ऑन दैट डे, उस दिन, फादर एंड सन, बाप बेटे, played with that tiny little wooden tiger, उस छोटे से नन्हे से लकड़ी के टाइगर से खेल रहे थे। इट हैड बीन कार्व्ड, ये निर्माण किया गया, बाय एन अनस्किल्ड कारपेंटर, एक अनाड़ी बढ़ई के द्वारा। इट्स सरफेस वाज रफ, इसकी सतह खुरदुरी थी। टाइनी सिल्वर ऑफ वुड्स, लकड़ी की छोटी छोटी छिपटियाँ स्टूड अप खड़ी थी, लाइक कील्स, कीलों की तरह, ऑल ओवर इट्स के ऊपर। One of those silver pierced, उनमें से एक जो कील जैसी थी, दैट महाराज राइट हैंड, महाराजा के दाहिने हाथ में चुभ गई, पीर्स्ड चुभ गई। ही पुल्ड इट, उसने निकाल दिया, out with his left hand, अपने बाएं हाथ से, एंड कंटिन्यू टू प्ले, और लगातार खेलता रहा, विद द प्रिंस, राजकुमार के साथ। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, इन्फेक्शन फ्लेयर्ड, ये इन्फेक्शन जो था वो फैल गया, in the Maharaja's right hand, महाराजा के दाहिने हाथ में। इन फोर डेज, चार दिनों में, it develop into a suppurating sore, एक मवाद वाले घाव की तरह हो गया, which spread all over the arm, और जो पूरे हाथ में फैल गया। Three famous surgeons were brought in from Madras, तीन बड़े बड़े सर्जन शल्य चिकित्सक बुलाए गए मद्रास से। आफ्टर होल्डिंग आ कंसल्टेशन, एक बहुत बड़ी मंत्रणा के बाद, दे डिसाइडेड टू ऑपरेट, उन्होंने ऑपरेशन करने का निश्चय किया। The operation took place, operation हुआ। द थ्री सर्जन्स, तीनों सर्जन्स हु परफॉर्म्ड इट, जिन्होंने ऑपरेशन किया, came out of the theatre, theatre से बाहर आए, एंड अनाउंस्ड, उन्होंने घोषणा की, द ऑपरेशन वाज सक्सेसफुल, कि ये ऑपरेशन सफल हुआ।
The Maharaja is dead, लेकिन महाराज मर गए। इन दिस मैनर, इस तरह द हंड्रेड टाइगर, सौवें टाइगर ने टुक इट्स फाइनल रिवेंज, अपना अंतिम बदला ले लिया, प्रतिशोध ले दिया अपॉन the tiger king, उस राजा से। तो दोस्तों आपको ये इंटरेस्टिंग कहानी कैसी लगी? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। English by S Goswami. Lots of love, bye, take care.